हेलो एवरीवन, आज डेट है नाइन्थ ऑफ नवंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहां पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि सुबर्ण रेखा रिवर को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था सांभर लेक को लेकर के, तो सांभर लेक को अगर हम मैप पे व्यू करें, हमारे इंडिया का जो राजस्थान स्टेट है वहाँ पर सांभर लेक एग्जिस्ट करती है। सांभर लेक हमारी कंट्री की largest inland saline water lake के रूप में लोकेटेड है। ये जो सांभर लेक है यहाँ पर हजारों की संख्या में हर साल माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, जिसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में बना रहता है। तो इस सांभर लेक से रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर ministry of environment forest and climate change ने अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में जो ग्रेट निकोबार आइलैंड है वहां पर एक प्रोजेक्ट के लिए क्लियरेंस जो है वो अप्रूवल कर दी है। अब ये प्रोजेक्ट क्या है? इस प्रोजेक्ट में एक सौ, लगभग 130 स्क्वायर किलोमीटर जो फॉरेस्ट एरिया है उसका डाइवर्जन किया जाएगा और वहां पर जो है वो एक ट्रांसशिपमेंट पोर्ट, एक एयरपोर्ट, एक प्लांट, एक पावर प्लांट और एक ग्रीन फील्ड टाउनशिप जो है वो वहां पर एस्टेब्लिश की जाएगी। सिंपल और आसान लैंग्वेज में आप इस तरीके से समझो कि वहाँ पर जो फॉरेस्ट एरिया है उसको रिमूव किया जाएगा और फिर ये सारे प्रोजेक्ट जो है वो वहाँ पर एस्टेब्लिश किए जाएंगे। अब यहाँ पर बताया गया है कि जो ग्रेट निकोबार आइलैंड है उसका अगर हम टोटल एरिया को देखें तो लगभग 15% एरिया जो है वो ये प्रोजेक्ट कवर करेगा। तो यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लोरा एंड फोना के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा रिच है। वहाँ पर बहुत सारी जो है ट्राइबल लोग रहते हैं, तो ये सारा इफेक्ट जो है उन सभी के ऊपर देखने को मिलेगा। ये जो भी रिमूवल, फॉरेस्ट का रिमूवल वहाँ पर किया जाएगा। अब यहाँ पर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है वो न्यूज़ में है, तो उनसे रिलेटेड हम कुछ बेसिक फैक्ट्स को व्यू कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए, ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का मैप है। आप सभी को पता है हमारे इंडिया के एक यूनियन टेरिटरी के रूप में एग्जिस्ट करते हैं Andaman and Nicobar island Bay of Bengal में।
देखो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड अगर हम मेजोरिटी में व्यू करें या फिर हम व्यू करें एक मैक्रो लेवल पर तो टू पार्ट्स में डिवाइड है और 10 डिग्री चैनल जो है ये डिवाइड करता है अंडमान आइलैंड को और निकोबार आइलैंड को। 10 डिग्री चैनल के नॉर्दर्न पार्ट पर अंडमान अंडमान आइलैंड है और सदर्न पार्ट पर निकोबार आइलैंड है। बात हुई है ग्रेट निकोबार की, तो जो निकोबार आइलैंड है उनके सदर्न मोस्ट पार्ट के रूप में लोकेटेड है ग्रेट निकोबार। मतलब ये जो आइलैंड है यहाँ पर ये प्रोजेक्ट जो है एस्टेब्लिश होगा और यहीं पर है इंदिरा पॉइंट छः डिग्री पैंतालीस मिनट नॉर्थ लैटिट्यूड के साथ में जहाँ से इंडिया स्टार्ट होता है। ओके, तो ये जो ग्रेट निकोबार है इसके बारे में हमने लोकेशन देख ली। अब कुछ अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम देख लेते हैं। हमने देख लिया कि 10 डिग्री चैनल जो है वो दोनों को सेपरेट करती है, अंडमान और निकोबार को। यहाँ पर एक है डंकन पासेज। डंकन पासेज जो है वो south Andaman and little Andaman को आपस में सेपरेट करता है। इनकी capital Andaman and Nicobar island की कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर और वो साउथ अंडमान में एग्जिस्ट करती है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर आपको नारकोंडम आइलैंड और ये बैरन आइलैंड जो है वो दिख रहा होगा। ये दोनों के दोनों जो हैं वो वोल्केनिक आइलैंड है, ये आपको ध्यान में रखना है। कुछ अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की अगर हम डिस्कस करें तो सैडल पीक जो है वो यहाँ की हाईएस्ट पीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर इसके ओरिजिन की बात करें कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का ओरिजिन किस तरीके से हुआ, तो ऐसा बोलते हैं कि Indian plate and Burman minor plate जो है उनके बीच में कोलिजन देखने को मिला और उसकी वजह से इनका फॉर्मेशन हुआ। सेम जिस तरीके से हिमालय का फॉर्मेशन देखने को मिला। ओके, नेक्स्ट Important news है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर केरला में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके वाइस चांसलर को लेकर के कुछ इशू बना हुआ था। तो केरला हाई कोर्ट ने अभी जो है वो कुछ समय के लिए जो वाइस चांसलर है उनको रिलीफ दिया है और वहाँ के जो गवर्नर है उन्होंने शो कॉज नोटिस जो जारी किया था उसके ऊपर कुछ टाइम के लिए रोक लगाई है। ओके, इशू क्या था? इशू ये था कि केरला की एक यूनिवर्सिटी है अब्दुल कलाम टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी, वहाँ के थे वाइस चांसलर और उनको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाली गई। तो सुप्रीम कोर्ट ने रिजल्ट दिया ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को कि यूजीसी की जो गाइडलाइंस है कि एक कमेटी रिकमेंड करेगी एक वाइस चांसलर को, तो जो कमेटी बनाई गई थी ना उस कमेटी में यूजीसी की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया गया था, इसीलिए उन वाइस चांसलर की जो अपॉइंटमेंट है उसको रिजेक्ट कर दिया गया, नलीफाई कर दिया गया। अब इसी के बेसिस पर वहाँ के जो गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, उन्होंने आठ यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जिनके वाइस चांसलर को लेकर के उन्होंने क्वेश्चन किया और उनको शो क्लोज नोटिस जो है वो रिलीज कर दिया कि आप हमें बताओ आपकी जो अपॉइंटमेंट है वो भी यूजीसी की जो गाइडलाइंस है कि एक कमेटी जो है वो रिकमेंडेशन दे और उसके बेसिस पर जो पर्सन है वो रिक्रूट किए जाएं। तो जहाँ पर कमेटी बनी वहाँ पर पर्सन सिर्फ एक ही अवेलेबल था और जहाँ पर पर्सन ज़्यादा थे वहाँ पर कमेटी ही नहीं बनाई गई। कुछ ऐसा प्रोसीजर देखने को मिला जिसमें यूजीसी की जो गाइडलाइंस है उनको फॉलो नहीं किया गया था। तो यहाँ पर हाई कोर्ट ने बोल दिया है कि जब तक इस डिस्कशन पर या इस तरीके की जो पिटीशन है उनको लेकर के जब तक रिजल्ट नहीं आता तब तक वाइस चांसलर जो है अपने पोस्ट पर बने रहेंगे और अपना काम रेगुलर करते रहेंगे। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए, देखो जो ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन है उसको सुप्रीम कोर्ट ने उसकी वैलिडिटी जो है उसको अपहेल्ड किया है। तो इसी को लेकर के आ, बिहार के जो सीएम हैं नीतीश कुमार, उन्होंने बोला है कि वो भी रिजर्वेशन की जो 50% की जो कैप है उसको इंक्रीज करना चाहते हैं। उन्होंने हमेशा से इस बात के ऊपर फोकस किया था कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को जो 10% कोटा दिया जा रहा है उसकी हमेशा से उन्होंने एडवोकेसी की है। One zero third constitutional amendment act के थ्रू जो है ये रिजर्वेशन जो है दिया गया था। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर फाइव साउथ पेज पर, और यहाँ पर ये इमेज आपको दिख रही होगी और ये इमेज है लूनर इक्लिप्स की। अब ये लूनर इक्लिप्स होता क्या है, यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो आप सभी को पता है कि सोलर सिस्टम जो है उसमें सन जो है वो सेंटर पर है और सन के चारों तरफ हमारे सोलर सिस्टम में एट प्लैनेट्स जो है वो क्या कर रहे हैं, घूम रहे हैं सन के चारों ओर एक फिक्स्ड पाथ के ऊपर। और ये पाथ कैसा है, ये इलिप्टिकल पाथ है, मतलब राउंड नहीं है, ये इलिप्टिकल है, इस तरीके से पाथ है। तो यहाँ पर हमारी अर्थ जो है वो भी घूम रही है और आप सभी को पता है कि नेचुरल सैटेलाइट के रूप में हमारी अर्थ के चारों तरफ रिवॉल्व कौन करता है, मून रिवॉल्व करता है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि ये सन है, यहाँ पर अर्थ है और जो मून है वो इस जगह जो है वो क्या कर रहा है, रिवॉल्व कर रहा है अर्थ के चारों तरफ। तो यहाँ पर डायरेक्ट सन की जो रेज जो है वो मून के ऊपर नहीं गिर पाती, जिसकी वजह से उस पर अर्थ की शैडो आ जाती है और इसको बोला जाता है लूनर इक्लिप्स। ओके, तो ये देखा गया, इसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो ये जो मून है यहाँ पर इसकी वजह से जब शैडो देखने को मिलता है, ये देखो इसकी जो रेज जो है या इसकी जो लाइट है वो इसके ऊपर नहीं गिरती, जिसकी वजह से शैडो हो जाती है। आप सभी को पता है कि सन क्या है, एक स्टार है, और जो स्टार होते हैं उनके पास में खुद की लाइट और हीट होती है। और अर्थ क्या है, अर्थ एक प्लानेट है, और मून क्या है, मून तो एक सैटेलाइट है। तो इनके पास में प्लेनेट जो होते हैं उनकी पास में खुद की लाइट एंड हीट नहीं होती है, मतलब हम हीट के लिए भी लाइट के लिए भी सन के ऊपर डिपेंडेंट है।
अगर अर्थ के पास खुद की लाइट होती तो यहाँ पर जो है वो इक्लिप्स क्रिएट ही नहीं होता, क्योंकि इसकी लाइट जो है वो मून के ऊपर गिर रही होती तो शैडो तो क्रिएट ही नहीं होती ना। ओके, तो यहाँ पर खुद की, यहाँ पर जो अर्थ है उसके पास में लाइट और हीट नहीं है। तो ये बेसिक फैक्ट्स हमने डिस्कस किए हैं, आपको पता होना चाहिए। ज्योग्राफी आपने स्टार्ट कर ही दी होगी और ये स्टार्टिंग के ही पार्ट है जो बेसिक फीचर्स जो है। जैसे जैसे टर्म कोई भी न्यूज़ में रहती है तो उससे रिलेटेड आसपास का जो भी बेसिक कवर है, जो भी फाउंडेशनल है, उन सबको हम कवर करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर COP 27 को लेकर के मीटिंग की गई, मीटिंग चल रही है। ओके, तो उसी के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। अब देखो ये COP 27 काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, तो ये है क्या, what is COP 27? Okay, तो इसको लेकर के एक शॉर्ट वीडियो हमने अपलोड कर रखा है, उसका लिंक जो है वो Telegram Channel पर आपके साथ में शेयर कर दिया जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा, तो आप जाकर के उस वीडियो को विजिट कर सकते हो। वहाँ पर कोप क्या होता है, यूएनएफसीसी क्या होता है, उन सभी के बारे में सारी बेसिक बातें आपको बताई हुई है। मतलब एनवायरनमेंट से रिलेटेड बहुत सारे आपके बेसिक फैक्ट्स जो हैं उस वीडियो में कवर होंगे। तो यहाँ पर COP 27 की जो मीटिंग चल रही है उसके बारे में बताया गया है कि देखो यहाँ पर डिस्कशन होगा, बहुत सारे बड़ी बड़ी डिस्कशन किया जाएगा कि ये कर देंगे, ये क्लाइमेट चेंज के ऊपर ये फोकस कर देंगे, इस तरीके से जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाएगा, इतना एमिशन कम कर दिया जाएगा। लेकिन जैसे ही रिजल्ट बाहर निकल करके आएगा, मीटिंग कंप्लीट होगी, तो सिर्फ और सिर्फ जो है वो कागजों में वो सारे के सारे टारगेट रह जाएंगे। तो यहाँ पर राइटर ने ये बोला है कि इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर फोकस करना होगा इन मीटिंग्स को कि रिजल्ट क्या कन्वर्जन में उसका हो रहा है। यहाँ पर आर्टिकल में ये भी बताया गया है कि अगर प्रेजेंट टाइम में वो ये जो भी इशू देखने को मिल रहे हैं, क्लाइमेट चेंज, एनवायरनमेंट, इन सभी से रिलेटेड या एमिशन, इन सभी से रिलेटेड जो इश्यूज हैं उनको हमें सोल्व करने की ज़रूरत है। अगर हम इन्हें सोल्व करने में एक दिन का भी टाइम लगा रहे हैं, मतलब हम अपने डिवास्टेशन की तरफ जो है और जल्दी बढ़ रहे हैं। तो हमें फोकस करना होगा इन सभी के ऊपर और जो भी हमारे टारगेट्स हों, जैसे कि अभी जो है वो फंड को लेकर के बात की गई है कि फंड प्रोवाइड करवाया जाएगा किसको लेकर के, जो भी पुअर कंट्रीज़ है उनको रिच कंट्रीज़ के द्वारा, क्योंकि रिच कंट्रीज जो हैं वो एमिशन ज़्यादा करती हैं। तो इसी को लेकर के यहाँ पर बोला गया है कि उन कंट्रीज़ को सॉरी उन कंट्रीज़ को जो फंड दिया जाएगा उससे अपग्रेडेशन देखने को मिलेगा। तो इस आर्टिकल में बोला गया है कि जो भी इस तरीके का डिस्कशन होता है उसका रिजल्ट निकल करके आए, रियली में ऐसा देखने को मिले, क्योंकि इस तरीके के फंड की बात तो बहुत पहले कर दी गई थी, लेकिन अभी तक जो है वो इम्प्लीमेंटेशन उसका नहीं हो पाया। ओके, तो एक नेसेसरी लेवल पर या फिर अगर हम बात करें तो एक वॉलेंट्री लेवल पर इस तरीके का रिजल्ट नहीं होना चाहिए इस मीटिंग का कि अच्छा आप करना चाहो तो आप अपने लेवल पर देख लो। नहीं नहीं, कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन होने चाहिए जिनका रिजल्ट निकल करके आए, क्योंकि बहुत सारी कंट्री जो है वो आइलैंड नेशन है, उन्होंने तो एमिशन भी इतना नहीं देखने को मिला उनका जितना सी लेवल इंक्रीज होने की वजह से उनकी लाइफ जो है वो इफ़ेक्ट हो रही है। तो जहाँ पर एमिशन हो रहा है उनको लेकर के स्ट्रिक्ट रेगुलेशन होने चाहिए कि वो टेक्नोलॉजी, फंडिंग और वो सारे प्रोसीजर फॉलो करें जिससे एमिशन जो है वो कम से कम देखने को मिले। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अग्निवीर स्कीम, अग्निपथ जो स्कीम है उसके बारे में बताया गया था। अग्निपथ स्कीम क्या है, इसमें आप सभी को पता होगा कि हर साल जो है वो बहुत सारे यूथ को रिक्रूट किया जाएगा और उन यूथ को जो है उनमें से 25% जो लोग हैं, 25% जो यूथ है वो भेज दिया जाएगा परमानेंट आर्मी में। 15 ईयर की वो अपनी सर्विस को कंप्लीट करके आएंगे फिर, और जो 75% जो है उनको आफ्टर 4 इयर्स जो है वो रिलीज़ कर दिया जाएगा, मतलब वो किसी और जॉब में फिर उसके बाद में जा सकते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि उनको अदर मेडिकल फैसिलिटीज़ और ये सब नहीं दी जाएंगी आफ्टर 4 इयर्स। तो इसी के बारे में डिस्कशन जो है, जब ये अग्निवीर स्कीम आई थी तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी रही थी ये अग्निपथ स्कीम, और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इशू भी देखने को मिले थे। तो यहाँ पर फर्स्ट सेशन की बात की गई है कि अभी फर्स्ट सेशन जो है वो कंप्लीट हो रहा है और उसकी जो ट्रेनिंग पीरियड है वो स्टार्ट हुआ है, और काफ़ी ज़्यादा यूथ में, बॉय एंड गर्ल्स में इसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा करेज देखने को मिला, काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से पॉजिटिव रिजल्ट जो है वो इस स्कीम का देखने को मिला है। तो अग्निपथ स्कीम को लेकर के यहाँ पर जो पहले बहुत सारे इश्यूज या बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स रखे जा रहे थे, उनकी जो भी डस्ट जो है वो धीरे-धीरे शांत हो गई है। यहाँ पर राइटर का ये बोलना है कि बहुत बार जब बदलाव होता है ना, चेंज जब आता है तो वो पसंद नहीं आता लोगों को। जैसे कि यहाँ पर 1998 की बात की गई है कि जब रिटायरमेंट एज को 2 इयर्स का इंक्रीज़ किया गया था तब भी बहुत ज़्यादा जो है इसी तरीके का प्रोटेस्ट देखने को मिला था। लेकिन प्रेजेंट टाइम तक जो है उस प्रोसीजर को फॉलो किया जा रहा है और लोग जो है उसी के अकॉर्डिंग जो है मतलब उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट भी हो गए हैं। ओके, और अभी प्रेजेंट टाइम में तो जैसे कि वर्ल्ड लेवल पर सिचुएशन है, वर्ल्ड लेवल जो, जो वर्ल्ड लेवल पर जो प्रोसीजर फॉलो किया जाता है उसके अकॉर्डिंग 65 एज जो है वो कंप्लीट करवाने की कोशिश की जा रही है कि रिटायरमेंट एज जो है वो 65 एज तक इंक्रीज कर दी जाए। अब यहाँ पर राइटर ने बोला है कि जो अग्निपथ स्कीम है, अब इसमें देखो, अ, 4 ईयर जो है, 4 ईयर की टर्म करके जब कुछ यूथ बाहर आ जाएंगे और कुछ सिविल जॉब जो है उसके लिए वो अप्लाई करेंगे, तो उसमें कोई एक रिजर्वेशन की बात नहीं कही गई है। आफ्टर 4 इयर्स उनको कोई मेडिकल क्लेम होगा या नहीं होगा, इसको लेकर के कोई जो है वो असिस्टेंस देने की बात नहीं की गई है। तो राइटर ने ये बोला है कि बहुत बार हम देखते हैं कि बहुत सारे इनिशिएटिव स्टार्ट होते हैं लेकिन टाइम टू टाइम जो है उनमें अपडेशन आ जाता है, क्योंकि अब जो फर्स्ट बैच है वो 4 साल के बाद में निकलेगा। ओके, तो 4 साल तक बहुत सारे ऐसे अमेंडमेंट देखने को मिलते हैं, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें भी अब तक 105 टाइम तक जो है अमेंडमेंट हो चुके हैं। तो ये जो अग्निपथ स्कीम है इसमें भी टाइम के साथ में अपग्रेडेशन देखने को मिलेगा। तो जो भी चेंज है उसको अडॉप्ट किया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे इंडिया में इतना यूथ है, यूएन ने ये बोला है कि हमारे इंडिया में इतना डेमोग्राफी डिविडेंड है जो इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अगर उसको एक डिसिप्लिन्ड मैनर में हम क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे, नहीं तो वो ही डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है डेमोग्राफिक डिजास्टर के रूप में इंडिया के रूप में सामने आ सकता है। तो ये जो यूथ है उनको एक तरीके से इस तरीके से ट्रेंड किया जा रहा है कि जब वो सोसाइटी में आए तो काफ़ी अच्छे लेवल पर वो अपने आप को एस्टेब्लिश कर सकें। लेकिन राइटर ने यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात बोली है कि जो भी उनका ट्रेनिंग स्किल है वो उसमें कुछ चेंजेस होने की ज़रूरत है। प्रेजेंट टाइम में जिस तरीके से टेक्नोलॉजी जो है उसके अकॉर्डिंग उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर एट पर, और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जो अभी पीएफ स्कीम, पीएफ पेंशन को लेकर के जो एक क्राइटेरिया डिसाइड कर रखा था फिफ्टीन थाउजेंड का, उसमें अपग्रेडेशन किया है और साथ ही साथ में वो, वो, अ, पेंशनर्स या फिर वो एम्प्लॉयर्स जिनके पास में जिनका पेमेंट ज़्यादा है, जिनका एक क्राइटेरिया ज़्यादा था, उनको ज़्यादा जो है वो मर्ज यहाँ पर करवाना पड़ता था, एक जमा करवाना पड़ता था। तो उन सभी को लेकर के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने निकाले हैं, जिनके बारे में हमने डिस्कस भी किया था कि रिवाइज़ किया है जो भी पेंशन स्कीम में जो भी ट्वेंटी फोर्टीन के टाइम में जो अमेंडमेंट्स किए गए उनमें कुछ रिवाइज किया गया है जो टाइम के साथ में चेंज करने की ज़रूरत थी। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो अभी कर्नाटका हाई कोर्ट में एक डिस्कशन चल रहा था और वहाँ पर पॉक्सो एक्ट के बेसिस पर एक केस जो है वो फाइल किया गया। अब इसमें जो भी लोग, अ, अ, पर्सन जो इन्वॉल्व है उनकी एज जो है एटीन से कम है, मतलब वो पॉक्सो एक्ट के, एक्ट के अंडर कंसिडर उनको किया जाना चाहिए, लेकिन उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो एक तरीके से एक एडल्ट की तरह यहाँ पर शो हो रही हैं। तो इसी के बेसिस पर यहाँ पर जो हाई कोर्ट है उन्होंने केस को, अ, डिसमिस किया है और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया को बोला है कि जो एज क्राइटेरिया है उसके बारे में रीथिंक किया जाए to take into consideration the ground realities, कि इस तरीके के केसेस को हम आईपीसी के अंडर रेगुलेट करें या पॉक्सो अंडर के अंडर जो है वो रेगुलेट किया जाए। तो जो भी एज है उसको लेकर के why are consensual and non exploitative sexual acts also coming under the radar of the POCSO Act and IPC। तो यहाँ पर बताया गया है कि रियलिटीज़ में क्या है कि जो बच्चे हैं उनको पास में इंफॉर्मेशन जो है वो सभी तरीके की है। तो इसके बेसिस पर जो कोर्ट है उन्होंने ऑब्जर्व किया है कि यहाँ पर जो एज है उसको डिक्रीज़ किया जाए या उसमें क्या चेंजेस किया जाए और इस तरीके के जो केसेज है उनको किस तरीके से रेगुलेट किया जाए। Next important article page number ten पर, देखो अभी एक इशू चल रहा था, इशू ये है कि एससी कैटेगरी में शामिल होने के लिए एससी कैटेगरी में हिंदू, सिख और जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी से आते हैं उन्हीं लोगों को यहाँ पर एससी कम्युनिटी में इंक्लूड कर रखा है। स्टार्टिंग में सिर्फ हिंदू कम्युनिटी के लोग थे, फिर टाइम के साथ में इनको अदर कम्युनिटीज़ तक भी शिफ्ट कर दिया गया। तो अभी जो है काफ़ी पहले से अगर हम बात करें तो दलित क्रिश्चियन और जो दलित मुस्लिम्स हैं उनके बीच में इस इशू को, इस चीज़ को लेकर के इशू था। वो चाहते थे कि इसका अपग्रेडेशन हो, मतलब एससी कम्युनिटी में अदर कम्युनिटी से भी आने वाले जो लोग हैं उनको भी इसमें इंक्लूड किया जाए। तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उन्होंने बोला है कि दलित क्रिश्चियन और दलित मुस्लिम जो हैं उनको इंक्लूड कर दिया जाएगा अगर वो फॉरेन ओरिजिन से बिलोंग नहीं करते हैं तो। तो इसमें को लेकर के एक इम्पोर्टेंट इशू देखने को मिला कि जो भी हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और क्रिश्चियन, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और सिखिज्म को लेकर के जो आपके स्टेटमेंट है कि एससी कम्युनिटी में किसको इन्वॉल्व किया जाए, उसमें तो आपने फॉरेन जो ओरिजिन है उसके बारे में बात ही नहीं की। तो उन्होंने बताया है कि देखो ये जो कम्युनिटी है ना, मुस्लिम कम्युनिटी और क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है, ये एक तरीके से फॉरेन इन्वेजन है इंडिया में। इंडिया में इनका ओरिजिन जो है वो देखने को नहीं मिलता है। इसी के बेसिस पर जो है ये फॉरेन जो वर्ड है वो यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। ओके, अब यहाँ पर देखो सेंटर जो है उन्होंने अपनी बात रखी है। अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसमें क्या अपना रिजल्ट देता है, इस एफिडेविट के ऊपर क्या उनका रिएक्शन रहता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए पेज नंबर 11 पर, और यहाँ पर देखो अभी क्या है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स, मतलब किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को अगर सपोर्ट करना है तो उस पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो हैं वो उसके थ्रू जो है उनको मनी दिया जा सकता है। अब इसमें कुछ क्राइटेरिया है कि कौन-कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज़ को इलेक्शन, इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू जो है सपोर्ट किया जा सकता है, तो कौन से क्राइटेरिया है ये आप कमेंट बॉक्स में बताओगे। अब यहाँ पर कुछ स्टेट्स में अभी जो है वो लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन होने वाले हैं, तो इसको लेकर के इलेक्टोरल बॉन्ड जो स्कीम है उसको अमेंड किया गया है। तो यहाँ पर बोला गया है कि इस तरीके के जो इशू हैं वो देखने को मिलते हैं कि जो ट्रांसपेरेंसी है उसकी एक तरीके से मॉकरी है कि जब चाहा आपने अपने अकॉर्डिंग जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशन को चेंज कर दिया। Next important article page number 12 पर देखो इंडिया जो है फर्स्ट ऑफ दिसंबर से अभी प्रेजेंट टाइम में जी ट्वेंटी ग्रुप के, अ, मेंबर, अ, वो चेयरमैनशिप है इंडोनेशिया के पास में, और अभी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 से इंडिया के पास में रहेगी। तो इंडिया ने जी ट्वेंटी जो ग्रुप है उसकी हेडशिप जब इंडिया करेगा नेक्स्ट ईयर के लिए, तो उसका लोगो, उसकी theme, site of G twenty presidency, ये सब कुछ जो है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा रिलीज कर दी गई है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो जो हमारे हिमालयन स्टेट है, हिमालयन स्टेट मतलब हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, वहाँ पर अगर हम बात करें तो फ्लड की वजह से या लैंडस्लाइड जो हैं, रॉक स्लाइड जो हैं, इन सभी की वजह से काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिलते हैं। और अगर हम प्रेजेंट टाइम में बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से डिजास्टर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए हैं। तो इसको लेकर के C S I R N G R I, N G R I क्या है? National geophysical research institute of the council of scientific and industrial research. Okay, तो इनके मिलकर के एक प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश किया है ताकि इस तरीके के इशू अगर होने वाले हैं तो उसको लेकर के पहले ही जो है अर्ली वार्निंग सिस्टम यहाँ पर इंस्टॉल किया है, जिससे अर्ली टाइम पर ही जो है वो नोटिफिकेशन रिलीज हो जाए, बातें पता चल जाए, जिसकी वजह से डिजास्टर को काफ़ी कम रिड्यूस किया जा सकता है। तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब हमारे अदर इनिशिएटिव हैं, जैसे कि मॉर्निंग में डेली करंट अफेयर्स जो है वो आपके लिए अपलोड किया जाता है। अब ये जो डेली करंट अफेयर है इसमें आपके डेली बेसिस पर the Hindu, Indian Express, PIB और भी other important sites, other important newspaper जो हैं, जैसे कि मिंट newspaper है, इन सभी में जो भी इम्पोर्टेंट news जो है वो आती हैं, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, तो उन सभी को डेली बेसिस पर आपके लिए लाया जाता है। तो आप जाकर के इनको व्यू कर सकते हो। फिर जो भी करंट अफेयर्स में news में रहता है या फिर स्टैटिक पार्ट से किसी का लिंक बैठता है तो उन सभी पार्ट को फिर इवनिंग में डेली क्विज के नाम से वीडियो अपलोड किया जाता है, जिसमें क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको क्वेश्चन अवेलेबल करवाए जाते हैं और उनका आंसर भी प्रोवाइड करवाया जाता है। तो ये जो इनिशियल है, ये जो प्रोजेक्ट है या फिर ये जो हमारे इनिशिएटिव हैं, ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगे। अगर आप UPSC, state PCS and other important exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। Okay, thank you.